हेलो स्टूडेंट्स, वेल्कम टेस्वे अकडमी रावला उनलाइन क्लासेज, आज मैं क्लास अठवी वीच पार्थ नमबर दो, पंजाब वीदा जंगला दिलाव पड़ान जारियां, इस वीच साधे जीवन वीच जंगला दिलाव दस्ते हान, कि किस तरह जंगल होने बहु जरूरी हान, देश भी जंगलों उने चाई दे हान, जिस नल साधे ऑक्सीजन दे काठ खतम हुन दी है, जंगली वीच पेड़ पो दे हान, जिस न तना ता रनुपता ही है, कि जो पेड़ पो दे हान, कारबन डाय अक्साइड गैंस लें दे हान, तो ऑक्सीजन गैंस चट साधे साल्में बहुत जरूरी है इस विच जंगला दे लाब तसे गए जंगला तो प्रापत होन वाली चिज्जां बरेवी दिस्यां गया है जंगला तो सानुकाइत रह दिए चिज्जा प्रापत होन दियां जिवेकी लकड़ी गूंद और होरवी चिज्जां जड़िये बूटियां आदी निल्दियां हान जेकर जंगल ना होनगे तम नुखा दा साख उप्टिया जावेगा इसलिए सानुए नदी संभाल रखने चाहिए दी है एक कई लुग कानों रोजगार भी परदान करते हान उनमें लेसन पड़ान जा रही ह तुस्या वेखरे हो कि यही जंगल दिपिकरिती हो यह किस तरा जंगल उग्यों यहन बहुत सारे पेड़पोत देहान जंगल कुद्रती बहुत वड़िदा थान कई लोग जदों जारा मिला वीच पहले जंगलानू देख देहान ता सोच देहान कि तर ती दे इन्ने वड़े शेहर वास सकते हान। परोनानू बता नहीं कि मनुख़दी कुशाली ते सुख लई एही जंगल बहुत जरूरी हान। जिस तरा किसे वड़े शेहर दी सेत लई बागत इतला होने जरूरी हान। ऐसे तरा किसे देश दी सेत लई जंगलान दा होना बहुत जरूरी ह देश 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 रीर वीच जंगल बड़े बड़े फेफड़े आमांगान। जंगल देश आंदर नजारे आदमी दीश पुखनों जुगां जुगांतों त्रिप्त कर देया हैं। चोदावरे बान वीच गट्टें। तानमी पता ही है कि चोदावरे शिदस बनवास हो यसी शी सीरामचंदर जिनों फिर जंगल वीच रह सी। महात्मा बुद्ध नुवी संगने जंगलां विच बैठके ग्यान होया शुरू विच जदों शेहर ते बस्तियां नहीं बनिया सान ता जंगल ही आदमी देकार सान। उन्वी जदों से शेहरां विच बागलां दे हां ता इस पिछे जंगल लई मनुख दी सदीवी तांग लुकी हुंदी है। इस विच कोई संदे नहीं कि वटे वटे शेहर बना के मनुख ने बहुत उंती किती है। पर जों जों नुख कुद्रत दे महान जंगलां दे खुले डूले जीवन तो दूर हुंदा गया। अते लोहे इटा आते सेमेंट दे पिंजरें विच अपने अबनुख कैद करता गया। उस दी से तरिक दी गई। तो आन्वी पते है कि पहला वातवरन खुला हुंदा सी पेड़ पुद्ध जादा लगाया जंदिसान। उन पर लोग कच्चे मकान ना विच रहन दे सान। तो आसे कारण बारल हवा लग दी नी। तो सेत डिक दी जान दिया है बीमारियां वादगियां नी। पर ना हर चीज तंद्रूस्त हुंदी से पेवर हुंदी से शुद् जंगला नो कटके कारभ ना ले गए हान। ते खेती वाड़े भी कट गई है जिस्ते कारण शुद्ध चीजां खतम हो गयां। शुद्ध सब्जियां वी उगदियां नी। और खाद या टीका लगाके पकाये जन्दे हान। जिसना साथी से ते असर उल्दाया। आंदे संकट समय करके कुछ देशां वीच सरकार ने बहुत सारे जंगल कटके जमीन नो हल हैठ ले आंदायानी आंदा संकट है ता करके कटना जोन करके सरकार ने जंगल कटले ते उत्थे खेती बड़ी करन लगी। शुरू शुरू वीचता एहे तजर्बा बड़ा सफल नजर आया पर छेती ही आदमी नू अपनी इस मुर्वता दी सजा मिलनी शुरू होगी। जंगला देकते जानना कुद्रत देकान उनसार जालो वायू वेच बहुत दिल्ली आई। साइंस दा असूल है कि जंगला वीच वायू मंडल बड़ा शीतल रहनदा है। जद बड़ल समुंदर वल्लो उड़के आंदेहान ता मारू थल उत्तों दी बिना मी पाए लंग जनदी। जद जंगला उत्तों दी लंग दी हान ता वायू मंडल ठंडा होन गर के मी वार पैंदा है। यही कारण है कि जंगला नाल टक्य होए परबतां उत्ते बहुत मी पैंदे हान ते मारू थलां उत्ते बहुत काटवर कांदी है। सरकारी रिपोर्टरां विच मन्या गया है कि जित्ते जित्ते वी जंगल कटे गए हान उत्ते उत्ते मी काट गए हान आते एहे इलाके कुछ जेर फसला देन मगरू बंजर हो गए हान। इस गालवाल पार्त सरकार ने चेच्चा त्यान दित्ता है। हर साल वन माहा उत्सव मनाया जंदा है। ते लखा नामे बिर्क लाया जान देहान बिर्क यानि रूक पेड। इस तों छोट जंगल और वी अनेक मनुख्य लोडानू पूरा कर देहान। जंगलांदी लकड़नाल असी मकान बणाउं देहां। फिर मकान देंदर कुर्सियां मेज मन्जे पेडियां वी जंगलांदी ही दाथान। जे जंगलां विचों लकड़ी ना आवे तचुल्ले वीच आग ही ना बले है। सर्दी वीच लोग पाले ना ठार जन पाले यानी ठांड ना ठार जन ठंडे हो जन लकड़ी ना लहीं। खिष्तियां निके जहाज अते गड़े रेड़े आदी बनाए जान देहान। जे कर एहे ना होन ता वपार अद्दा रह जाए ते कई धामाते चिज्जाना पहुंचन करके काल पैजावे। जंगलां दा सब तो भड़ा लाग एहे है कि बिरखाणियां जड़ाना तरती पोली हो जान दी है ते बारश दा पानी सैजे ही चूस लन दी है। जे जंगल ना होन ता पहाडां ते वस्से मीहां दा पानी सारे दा सारा रुड के धर्यामा वीच आडिके मेदाना वीच हजारां पिंडानू तबाह कार देवे। नाले पानी धी ते जीनान धर्या बहुत सारी पुझाओ तरती नू रोड के नास करते वे। यानि मीपव। पुझाओ तरती यानि पुझाओ मिट्टी वी रोड के नाल जली जाओ। जिस नाल फिर फसलनी होएगी। इसलिए इस दा बहुत वर डलाव है के मिट्टी नू पकड़के रख देहान रुक। इसलिए साननू जंगलानू नहीं कटना चाहिदा। तुसी इस लेसन नू दो तीन मारी सुनोगे तो अपनी बुक विच पढ़ोगे भी। कल मैं इस दो अगे लेसन कराऊंगी। अज इनना ही। थैंक यू स्टूडेंट।